नविशकार दोस्तों मैं मुकिश वर्मा आप देख रहे हैं मैडिसन किंग फ्रेंड्स आज हम बेटनोवेट एंड के बारे में बात करने वाले हैं जैसे कि दोस्तों आपने यूट्यूब पर बहुत से वीडियो देखे होंगे बेटनोवेट एंड के फेरनेस कितना इसे अधिक होता है कितना गुरापन होता है यह मतलब गुरी के लिए कितनी इस्तमाल किया आती है और दोस्तों अपनी इंडिया के अंदर मतलब बेटनोवेट एंड का इतना इस्तमाल होता है फेरनस के लिए फेरनस क्रीम के द्वारा और मतलब आपने इसके बहुत से रिव्यूज भी देखेंगे बहुत से कस्वो गाउं में शेहर में बैटनोवेट एन का इस्तमाल किया जाता है तो दोस्तों मैं बता दूँ इसके कितने हामफुल है और क्या सही इस्तमाल है उसके वारे में जानकारी हम लेंगे उससे पहले दोस्तों अगर आप धार्मिक स्तलिया पब्लिक प्लेस या अच्छे-चे महल वगएरा जैसे कि इतिहासिक जागा या एडविंचर वीडियो या आप मेरे वारे में कुछ जानना चाते है तो मेरे एक नए चैनल बुंदेली ब्लॉक्स को सब्सक्राइब करिए या साथ में बेल ऐकन को दवाएएगे दोस्तों अगर आप वोमपेज पे जाएंगे इस चैनल के तो मेरा मतलब जो नया चैनल है बुंदेली ब्लॉक्स तो उसको जाके सब्सक्राइब कर ले ऐसे वीडियो अगर जिनको पसंद है देखना और इस परकार के ब्लॉक्स फैट्नोमेटर एंड की यहां पर ब्रैंडिक एक अथिकल ब्लैंड है और इसको गलेक्स समयथी काइट को बनाती है तो भाई मैं दिखा देता हूं कहां लिखा है उन्होंने लोगों तो दिया है फंव्र नुवक्स यहां पर देखें आप देख से जी एस के गलेक्स तो मि च्टिकाइड फ्रार्मसिटिकल दोस्तों इनके प्रोडेक्ट आते हूं उर्यक ड्रैंड मार्केट में भीकने वाला बहुत ज़्जादा और प्रोडेक्ट यह और दूस्तों में बता दू यह एक ब्लैक में भी बकश एक चुका है यह प्रोडेक्ट क्योंकि की दोस्तो도 में जाता है . यह मैं किस प्रपरस की लि commercials किया जाता है जो सब्सक्राइब प्रइफ्टिन के प्रोब्रम रहती है तो उस कंडिशन में आप इस क्रीम का इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों इसकी इंफेक्शन किस परकार की तो जिन पिशन्ट को इलर्जी होती है चरम रोग है या दाद है खुझली है या बोड़ी की उपर सुराइसेस होते हैं जैसे कि एक्जिमा तो दो पॉड़ी की उपर पिंपल्स निकलना या प्रिंपल्स की उपर हों जाते हैं बॉड़ी में चकत्ते बढ़ जाते है तो उस कंडिशन के लिए आप बें तो क्रीम का इस्तमाल होता है तो यह के लिए हैं जैसे जिनको कम पिंपल्स हलके फुल के हो चुके हैं जादा नहीं है तो उसके लिए आप इस क्रीम का इस्तमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल देखा गया है तो दोस्तों हम बात करते हैं इसके साइड एफेक्ट के वारे में और फिर हम ब करते हैं बेटनोएट एंड का फेर्नस के लिए जो कि बहुत ज्यादा हम्फुल है दोस्तों अगर आप इसको कंटिन्यू लगाते हैं इस बेटनोएट क्रीम को और आपको फेर्नस तो मिलेगा वही कुछ दिनों के लिए अगर आप इस क्रीम को छोड़ देंगे बीच में क कर देंगे तो फिर से आपकी वैसी की वैसी स्किन हो जाएगी जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हम्फुल है ठीक है तो दोस्तों मैं बता देता हूँ मतलब उनके लिए कितना अफेक्टिव है यह सौरी साइड अफेक्टली है और इस क्रीम का जो इसको रेगूलर इस ही खराब हो जाएगे जिससे आपके स्किन फटने लगेगी फेस की उपर की और आपके स्किन को पर रेडनस हो जाएगी तो आपको बहुत ज्यादा तकलीब भी होगी दोस्तों अगर आप इसको ज्यादा अप्लाई करते हैं तो फेस की पर जलन हो सकती मुहां से ज्यादा ह कर तो उस परकार की मनलब आपको दिक्कत पड़ सकती है और दोस्तों आपके फेस को पर स्वैलिंग भी हो सकती है तो दोस्तों यह थे इसके साइड एफेक्ट और आपको यह वीडियो कैसा लगा आपको यह वीडियो पसंद आपको लाइक शेर जुरू करिएगा धन्यवाद कर दोस्तों झाम है कि ड्रुशण है यह वीडियो मैं है कर दोस्तों यह पार के दियरू कर दोस्तों यह मैं है टुरू कर दोस्ताट réfरात है